दोस्तों, भारत सरकार द्वारा काफ़ी शानदार स्कॉलरशिप चलाई जा रही है, जिसका नाम प्रधानमंत्री यशस्वी स्कॉलरशिप योजना है। इस योजना के तहत वैसे तमाम बच्चों को स्कॉलरशिप दिए जाते हैं जो नौवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं या वैसे बच्चे जो ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं, तो इस स्कॉलरशिप का लाभ ले सकते हैं। इसमें बेनिफिट ये होता है कि इसमें अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होते हैं, सिलेक्शन अगर आपकी हो जाती है, तो अगर आप नौवीं में अप्लाई करते हैं, नौवीं में पढ़ाई करते हैं और अगर आप अप्लाई करेंगे, शॉर्ट लिस्टेड होंगे, तो नौवीं और दसवीं में आपको पढ़ने के लिए पचहत्तर हज़ार प्रति वर्ष के हिसाब से आपको राशि मिलेगी, जिससे आप अपनी स्कूल फी, हॉस्टल फी जो है पे कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें, यदि आप ग्यारहवीं में स्टडी कर रहे हैं और अगर आप इसमें सिलेक्शन हो जाते हैं तो आपको एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये प्रति एनम के हिसाब से आपको दी जाएगी, जिससे ग्यारहवीं बारहवीं की जो पढ़ाई है, स्कूल और आपकी हॉस्टल फी इसमें कवर हो जाएंगे। तो ये काफ़ी शानदार स्कॉलरशिप है वैसे तमाम बच्चों के लिए जो नौवीं में या ग्यारहवीं में स्टडी कर रहे हैं। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। इस video में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि इस स्कॉलरशिप के लिए कैसे आपको फॉर्म को भरना है। साथ ही साथ हम समझेंगे कि इस स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने के लिए आपके पास जो है योग्यता क्या होनी चाहिए, साथ ही साथ सिलेक्शन प्रोसेस आपकी किस प्रकार होगी, वो पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी। video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, video को आप लाइक शेयर जरूर करेंगे उन तमाम बच्चों तक जो नौवीं या ग्यारहवीं में अपना स्टडी कर रहे हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले पूरी डिटेल अगर आपको प्राप्त करना है तो सबसे पहले गूगल ओपन करेंगे। गूगल में टाइप करना है Online Update STM। जैसे ही आप इतना लिखते हैं आपके सामने फर्स्ट Website मिलेगा online update S T M dot in का, जिसको ओपन करना है और नीचे आपको स्क्रॉल कर कर आना है। स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में मिलेगा pm yasasvi scholarship 2023, जिस पर आपको क्लिक करना है, जहां पर हमने इस स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग पूरी जानकारी आपको समझाया है। आपकी आवेदन प्रक्रिया जो है 10 अगस्त 2023 तक चलने वाली है, तो इच्छुक उम्मीदवार इसके लिए जरूर अप्लाई करेंगे। पूरी जानकारी आप यहां से प्राप्त कर सकते हैं। नीचे आना है, डायरेक्ट आपको यहाँ पर आएंगे तो इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाता है, जिस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पीडीएफ खुलकर आता है, जिसमें आपको पूरी जानकारी बताई गई है इस स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग। देखिए, इस स्कॉलरशिप में पहले समझते हैं कि आपकी सिलेक्शन कैसे होती है। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन करने की कोई फी नहीं रखी गई है, बिल्कुल निःशुल्क है। जो बच्चे यहाँ पर बताया गया कि स्टडी कर, कर रहे हैं नौवीं या ग्यारहवीं में, वो बच्चे ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसका ध्यान रखिएंगे। आपकी जो पारिवारिक इनकम होगी वो अढ़ाई लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए, इसकी भी जानकारी दी गई है। इसके लिए आपको एक एंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा, जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसका जो एंट्रांस है वो आयोजित करेगी, जो काफ़ी अच्छी एजेंसी है, जिसके द्वारा ही जितने भी बड़े-बड़े एग्जाम होते हैं उसका आयोजन इनके द्वारा ही किया जाता है। अब समझिए इसके लिए पूरी शेड्यूल जारी कर दिया गया है कि कब आपकी क्या होगी और साथ ही साथ कैसे आपकी प्रश्न होगी उसकी भी जानकारी इस नोटिफिकेशन में दी गई है। सबसे पहले हमने आपको बताया कि आपकी जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुए हैं 11 जुलाई 2023 से हो चुके हैं और 10 अगस्त 2023 तक चलने वाले हैं। इसमें आपकी जो है एग्जाम होगी जो कि पेन पेपर मोड में होगा, ओ एम आर सीट पे आपकी एग्जाम होगी, जिसमें आपकी एग्जाम की जो पैटर्न होगी 100 मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको समय दिया जाएगा डेढ़ सौ मिनट यानी अढ़ाई घंटे के करीब में आपको यहाँ पर समय आपको मिलेगा। परीक्षा में आपको हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में प्रश्न देखने को मिलेगा। और यहाँ पर बताया गया कि एग्जाम फी के बारे में कि इतना जो है उनतीस नौ दो हज़ार तेईस तक आप पे कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर कोई इसका एग्जामिनेशन फी नहीं रखी गई है। अब यहाँ पर जब आप नीचे आएंगे तो नोटिफिकेशन में यही जानकारी दी गई है। साथ ही साथ आप कैसे फॉर्म भरेंगे उसकी जानकारी देंगे। इसका जो प्रोस्पेक्टस है उसको भी डाउनलोड कर कर आप पूरी जन-, जानकारी यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, जिसका लिंक डायरेक्ट हमने दे दिया है, जहाँ से आप आकर पूरी जानकारी पढ़ेंगे। यहाँ पर एग्जाम फी देखेंगे, नो एग्जाम फी यहाँ पर आपको बताया गया कि कोई फी आपको देने नहीं है। आपकी जो एग्जाम होगी 29 सितंबर 2023 को आयोजित की जाएगी। एग्जाम की जो पैटर्न होगी उसकी भी जानकारी नीचे आपको मिल जाएगी इसी पीडीएफ में। तो वो जो video है वो हम आपको अलग से बताएंगे कि इसका जो एग्जाम की पैटर्न है वो क्या होगी, अगर आपका कमेंट आता है तो। फिलहाल अब समझते हैं इसके लिए आपको एप्लीकेशन जो फॉर्म है उसे कैसे भरनी है, क्योंकि video ऑलरेडी काफ़ी लंबा होगा, क्योंकि सारी जानकारी कवर करेंगे तो एक video और आएगा इसके रिगार्डिंग, जिसमें आपकी और भी जानकारी मेंशन होगी जो आपके एग्जाम के रिगार्डिंग होगा। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा, जिसमें आपको क्लियर बताया गया है कि एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी, आपके पास डॉक्यूमेंट क्या होनी चाहिए, उसकी जानकारी यहाँ पर दिया गया है। जैसे बताया गया है कि सबसे पहले तो आपकी एक फोटोग्राफ होनी चाहिए जो कि 10 से 200 केबी के बीच होगा, कैंडिडेट का सिग्नेचर होगा, 30 केबी तक ये चलने वाले हैं। साथ ही साथ कैटेगरी सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट ये आपको देने पड़ेंगे, इसका ध्यान आपको रखना है। उसके अलावे अगर कोई दिव्यांग है तो इसके लिए उनको दिव्यांग प्रमाण पत्र देना होगा और आधार कार्ड देना होगा। आवेदन कौन कर सकते, किस कैटेगरी के कैंडिडेट, तो समझ लीजिए इसके लिए आवेदन प्रक्रिया ओबीसी वाले कैंडिडेट और ईबीसी वाले जो कैंडिडेट है वो कर सकते हैं। साथ ही साथ जो डीएनटी स्टूडेंट है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आप पूरी जानकारी एक बार यहाँ से आपको पढ़ लेना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, टिक करना है और नीचे में एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here to proceed का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, जिसमें आपको पूछी जाती है कि आप जो अप्लाई करना चाहते हैं किस क्लास के लिए करना चाहते हैं। तो हमने आपको पहले क्लियर किया यदि आप अगर नौवीं में स्टडी करते हैं तो नौवीं के लिए, या ग्यारहवीं में स्टडी करते हैं तो ग्यारहवीं के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दो ही प्रकार के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करेंगे। उसके बाद कैंडिडेट का जो नाम होगा फुल नेम डालेंगे, उनका एक ईमेल आईडी डालना है, ईमेल आईडी कंफर्म करना है, मोबाइल नंबर डालना है, कोई अल्टरनेट नंबर है तो यहाँ पर आपको देना है। डेट ऑफ बर्थ के लिए सबसे पहले यहाँ से डेट को चुनना है, जो भी उसका मंथ होगा उसको चुनना है, और जो भी उनका ईयर होगा यहाँ से आप क्या करेंगे, उनका ईयर का चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड बनाते समय ध्यान रखना है, बताया गया कि मिनिमम आठ कैरेक्टर का होगा, जिसमें आपको एबीसीडी का बड़ा अक्षर भी देना है, स्मॉल अक्षर का भी उपयोग करना है और कोई एक सिंबल देना है। इस प्रकार का जो है पासवर्ड का आपको उपयोग करना है। उसी पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म करेंगे। यहाँ से कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको सेलेक्ट कर लेनी है, जैसे यहाँ पर आप अपना बर्थ सिटी डालेंगे, उसका आंसर जो भी होगा। उसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करना है। एक ऑप्शन मिलता है सबमिट एंड सेंड ओटीपी का, जिस पर क्लिक करना है। आपके जो ईमेल होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, यहाँ पर क्लियर पता चलेगा कि ओटीपी किस पर भेजा गया। ओटीपी को डालने के बाद इसको वेरीफाई वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। इस प्रकार देखेंगे आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुल वेरीफाई हो चुका है। ओके वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। अब आप अपने ईमेल को चेक करेंगे, वहां पर आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिल गया होगा, उस एप्लीकेशन नंबर को डालेंगे, जो पासवर्ड आपने सेट किया था उसको डालेंगे। इस कैप्चा कोड को फिल करना है। एक ऑप्शन लॉगिन का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा, जिसके लिए एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है एप्लीकेशन का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। फॉर्म भरने के कुल यहाँ पर देखेंगे कई सारे स्टेप रखे गए, personal detail, contact detail, exam detail, आपकी एजुकेशन डिटेल, अदर डिटेल और डॉक्यूमेंट अपलोड, फिर आपको फाइनलाइज करनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है पर्सनल डिटेल का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ जानकारी जो आपने पहले ही फिल किया था वो देखने को मिलेगा। यहाँ पर फादर का नाम फिल करना है, मदर का नाम फिल करना है, आपको अपना जेंडर बताना है, साथ ही साथ आपकी जो नेशनलिटी होगी उसको बताना है। यहाँ पर आपको पूछी गई है यदि आप अपना आधार डिटेल शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टिक करना है। उसके बाद नीचे आपको आना है, देखेंगे कुछ डिटेल यहाँ पर पूछी गई है, जैसे आइडेंटिटी टाइप में आपको बताना है कि आपकी जो भी आधार कार्ड होगी वो आधार नंबर आइडेंटिटी नंबर के रूप में आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर आप टिक करेंगे तो अगर यहाँ पर अनटिक अगर आप करते हैं तो यहाँ पर आपको दूसरा कोई डॉक्यूमेंट का लिस्ट नहीं मिलता है, आपको यहाँ पर टिक कर कर ये आधार नंबर को फिल कर देनी है। डोमिसाइल राज्य कौन सी है, ऑल इंडिया किसी भी राज्य से अगर आप आते हैं, नौवीं और ग्यारहवीं में स्टडी करते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अपने राज्य को डालने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको कैटेगरी में तीन ही कैटेगरी मिलता है। पहला है ओबीसी, ईबीसी, डीएनटी। आप जिसके तहत भी अप्लाई करना चाहते हैं, जिस कैटेगरी के तहत आते हैं उस कैटेगरी को आपको यहाँ पर चुनना है। कोई अगर फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट है तो यहाँ पर एस करेंगे तो आपको बताना ही होगा किस प्रकार की आप जो है फिजिकल हैंडीकैप है, यहाँ पर आपको चुनना होगा। अगर आप नहीं हैं तो उस केस में आप नो करेंगे, डिटेल आपको नहीं फिल करनी है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है।
यहाँ पर I agree करनी है। एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका पर्सनल डिटेल सेव होता है। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब आपको कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करनी है, जिसमें सबसे पहले आपको अपना कंप्लीट एड्रेस लिखनी है। ध्यान रखेंगे जिस प्रकार आप अपना एड्रेस लिखते हैं, जैसा अगर आप अपना विलेज लिखते हैं तो विलेज लिखेंगे, कॉमा लगाएंगे, पोस्ट ऑफिस को लिखना है, कॉमा लगाकर पीएस करके पुलिस स्टेशन आपको मेंशन कर देनी है। साथ ही साथ आपकी जो राज्य होगी उसको चयन करेंगे, उस राज्य के अकॉर्डिंग आपकी जिला का सूची मिलेगा, उस जिला को यहाँ से चयन करेंगे। आप अपना पिन कोड को डालेंगे। अगर आपका जो है प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो इस पर टिक करेंगे, ये दोनों एड्रेस आपका फिल हो जाएगा। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देखने को मिलता है। यहाँ पर कैप्चा कोड को फिल करना है, टिक आपको करना है या ये एग्री करना है और एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका कॉन्टैक्ट डिटेल सेव होता है। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपको एग्जाम की डिटेल आपको मेंशन करनी है कि एग्जाम जो है आप किस मोड में देना पसंद करेंगे, हिंदी या इंग्लिश, आप उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। साथ ही साथ देखेंगे एग्जाम के लिए जो भी आपकी यहाँ पर बताई गई, जो भी स्टेट बताई गई है उस स्टेट को चुनेंगे। उस स्टेट के अकॉर्डिंग जो भी आपको सिटी अलॉट की गई होगी वो सिटी आपको यहाँ पर चुनना है जहाँ पर आप एग्जाम देना पसंद करेंगे। इतने सारे ऑप्शन हैं तो इसको चुनना है। तीन प्रेफरेंस, चार प्रेफरेंस आपको दिए गए हैं एग्जाम सिटी के लिए, तो आप उसको चुनेंगे। ये ज़्यादातर स्टूडेंट का होम डिस्ट्रिक्ट में ही सेंटर रहता है, इसका आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करना है, आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको बोली गई है कि जो एक कैंडिडेट ग्यारहवीं में अगर अप्लाई करते हैं तो वो कम से कम जो है दसवीं पास है, तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है और नीचे आना है। यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो एग्जाम डिटेल है सेव होता है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब आपको जो है क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी है, जिसमें ध्यान रखना है जैसे अगर इन बच्चों के लिए जो हम अप्लाई कर रहे हैं वो ग्यारहवीं में नामांकन लिए हैं इस बार, तो वो टेंथ ऑलरेडी पास है, तो यहाँ पर आपको बतानी होगी। जैसे टेंथ आपकी जो क्लास का नाम है, यहाँ पर आपको टेंथ देखने को मिलेगा। किस राज्य से जो है आपने दसवीं की पढ़ाई किया होगा उसको आपको बताना होगा, कौन से जिले से आपने किया था तो जिला का नाम आपको चुनना है। साथ ही साथ यहाँ पर स्कूल का नाम उस जिला में आपको देखने को मिलता है। तो फिलहाल अभी जो है कुछ ही स्कूल का नाम यहाँ पर ऐड किया गया है। हो सकता है अगर आपका स्कूल का नाम इसमें नहीं दिखाता है तो आपको कुछ समय वेट कर लेना है, या आवेदन करने से पहले आपको क्या करना है, इस Website पे ही आएंगे तो आपको एक हमने लिंक उपलब्ध कराया है स्कूल लिस्ट का, जिस पर क्लिक करेंगे तो आप यहां से चेक कर सकते हैं। कुछ दिन बाद जब आप देखेंगे तो यहां पर एक अदर का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप स्कूल का नाम मैनुअली भी फिल कर सकते हैं। हालांकि अभी ऑप्शन नहीं दिया गया तो अभी आपको इंतजार करना है, कुछ दिन आपको वेट करना होगा। यहाँ पर बताया गया कि परसेंटेज मार्क्स बतानी है जो आपको मिली है दसवीं में, उसकी जानकारी आपको देनी है। साथ ही साथ जो भी आपने स्टडी किया था दसवीं में वो कौन से मोड में किया था उसकी जानकारी आप यहाँ से चुनेंगे। इस कैप्चा कोड को फिल करना है और नीचे आपको आना है, ये एग्री करना है और एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है।
इस प्रकार आपका एजुकेशनल डिटेल भी सेव होता है। अब आपका आता है अदर डिटेल। अदर डिटेल में आपको कुछ जानकारी पूछी जाएगी जिसको आप फिल करेंगे, जिसमें पूछी गई है कि एजुकेशन का जो बैकग्राउंड है आपके पेरेंट का क्या है, मतलब आपके पिताजी कहाँ तक पढ़े हुए हैं वो आप बताएंगे। जैसे हो सकता है ग्रेजुएट हो या स्कूल तक पढ़े हो या पोस्ट ग्रेजुएट किए हो या पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उसकी भी जानकारी आप यहाँ से चुन सकते हैं। तो जिस प्रकार क्वालिफिकेशन होगा उसको आपको बताना है, पिताजी क्या करते हैं उसकी जानकारी आप यहाँ से चुनेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया है कि आपकी जो पारिवारिक इनकम है उसके बारे में बोली गई है, क्योंकि हमने पहले भी क्लियर किया कि आपके माता पिता की जो आय होगी अढ़ाई लाख से अगर अधिक होगी तो आप इसके लिए मान्य नहीं माने जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा मोर देन अढ़ाई लाख, यहाँ पर आप चुनेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर आपसे कुछ डिटेल पूछी गई कि आप जो है कितने ब्रदर है आपके, उसकी जानकारी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। साथ ही साथ नीचे आपको आना है, सिस्टर की जानकारी पूछी गई है कि कितने सिस्टर है उसकी जानकारी आपको देनी है। पूछी गई है कि यदि आप राज्य सरकार द्वारा चलाई जाने वाली या केंद्र सरकार सरकार द्वारा चलाई जाने वाली कोई स्कॉलरशिप का लाभ ले रहे हैं तो उस केस में यस करेंगे, नहीं ले रहे हैं तो उस केस में आप यहाँ पर नो वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। आपके परिवार में आपके भाई बहन में अगर कोई इस स्कॉलरशिप का लाभ पहले से ही ले रहे हैं तो आप यस करेंगे, अगर आपके परिवार में कोई इसका लाभ नहीं ले रहा है तो उस केस में आपको नो करना है। इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करना है, आपको I agree वाले विकल्प पर क्लिक करना है और एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका अदर डिटेल सेव होता है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा जिसमें आपकी फोटोग्राफ होगी जिसका साइज 10 से 200 केबी के बीच होगा, इसका ध्यान रखना है। उसके अलावा आपके सिग्नेचर चार से 30 केबी के बीच होगा। फिर आपकी इनकम सर्टिफिकेट अपलोड करनी है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में 50 से 300 केबी के बीच होगा। आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट 50 से 300 केबी के बीच में पीडीएफ फॉर्मेट में होगी। आपकी आधार कार्ड होगी। इन सभी डॉक्यूमेंट को आपको यहाँ से अपलोड करना है चूज वाले विकल्प पर क्लिक कर कर। इस प्रकार आपका सारा डॉक्यूमेंट आएगा, यहाँ से आप डॉक्यूमेंट को व्यू भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, इस प्रकार आपकी डॉक्यूमेंट भी सक्सेसफुल सेव होता है। ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको फॉर्म को जो है एक बार रिव्यू कर लेना है, सभी डिटेल को एक बार मिलान करना है। कोई डिटेल अगर गलत है तो अभी आप यहाँ से बैक हो सकते हैं और इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर सारा डिटेल अगर आपका सही है तो डायरेक्ट आप यहाँ पर फाइनल सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और फॉर्म को फाइनल सबमिट करेंगे। उसके बाद इसका जो प्रिंट है निकाल कर अपने पास रख लेना है, क्योंकि फ्यूचर रेफरेंस के लिए ये आपको मदद करेगा। साथ ही साथ आपको जो आईडी पासवर्ड मिला है उसको भी संभाल कर रखना है, जिसके मदद से ही आपकी जो एडमिट कार्ड आएगी उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये इसकी कुल प्रोसेस थी जो प्रधानमंत्री जी द्वारा जो pm yashasvi scholarship चलाई जाती है, इसके लिए आप कैसे आवेदन करेंगे जिसकी पूरी जानकारी बताया। साथ ही साथ अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होंगे, एग्जाम देंगे तो आपको इसका जो लाभ मिलेगा वो पचहत्तर हज़ार रुपये जो कि नौवीं वाले कैंडिडेट के लिए है और सवा लाख रुपये जो है ग्यारहवीं वाले कैंडिडेट के लिए है, ये आपको मिलने वाले हैं। ये हंड्रेड परसेंट मिलता भी है। इससे जुड़ी पूरी जानकारी आपको हमारे Website पर भी मिल जाएगा। जैसे ही एडमिट कार्ड आएगा तो एडमिट कार्ड वाले सेक्शन से ही आप अपना एडमिट कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं। video अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें आने वाले सारी अपडेट की जानकारी के लिए। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।